दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने Deleted photos को रिकवर कर सकते हो। यानी आप Google photos app से आप अपने Deleted photos को दोबारा से कैसे वापस ला सकते हो। क्योंकि दोस्तों काफी टाइम ऐसा होता है कि गलती से हमारे जो इंपॉर्टेंट फोटोज होते हैं, वीडियोज होते हैं, वो डिलीट हो जाते हैं और हम उनको रिकवर नहीं कर पाते हैं, दोबारा से वापस नहीं ला पाते हैं। आज के इस वीडियो में आपको Google photos app के कुछ ऐसे फीचर्स के बारे में बताने वाला हूं। अगर आपके फोटोज डिलीट हो जाते हैं तो आप Google photos app से Deleted photos को रिकवर कर सकते हो, दोबारा से वापस ला सकते हो। लेकिन दोस्तों इसमें एक कंडीशन है, अगर पहले कभी भी आपने अपने डेटा का बैकअप, अपने फोटोज का बैकअप, वीडियोज का बैकअप Google photos के अंदर नहीं किया है तो दोस्तों आप अपने Deleted photos को रिकवर नहीं कर पाओगे, दोबारा से वापस नहीं ला पाओगे। चाहे आप कोई भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर लो, चाहे कोई एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लो, अगर आपने कभी भी बैकअप क्रिएट नहीं किया है तो दोस्तों आपके फोटोज रिकवर नहीं होंगे, ठीक है। और अगर आप चाहते हो कि इन फ्यूचर कभी आपके फोटोज डिलीट ना हो, लाइफ टाइम तक के लिए सेव हो जाए, तो वीडियो को पूरा जरूर देखना। क्योंकि दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने इंपॉर्टेंट फोटोज को, वीडियोज को जिंदगी भर के लिए सेव कर सकते हो, लाइफ टाइम तक के लिए सुरक्षित रख सकते हो। अगर आपका फोन खराब हो जाता है, चोरी हो जाता है, टूट जाता है, सिंपली आपको नए फोन में अपने जीमेल अकाउंट को लॉगिन करना होगा, आपके पुराने सभी फोटोज और वीडियोज दोबारा से वापस आ जाएंगे। तो इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखना। अगर आप चाहते हो कि जिंदगी में कभी भी आपके फोटोज डिलीट ना हो तो दोस्तों वीडियो को पूरा जरूर देखना ही देखना, ठीक है। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अब चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अब चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप अपने Deleted photos को रिकवर कर सकते हो, साथ में आप अपने इंपॉर्टेंट फोटोज को जिंदगी भर के लिए कैसे सेव कर सकते हो, लाइफ टाइम तक के लिए आप कैसे सुरक्षित रख सकते हो। दोस्तों आपके फोन में एक एप्लीकेशन होगा जिसका नाम है फोटोज, ठीक है। आप चाहे किसी भी कंपनी का फोन यूज करते हो, आपके फोन में ये एप्लीकेशन जरूर होगा, ठीक है। दोस्तों हमने गैलरी को ओपन किया है, अब आप यहां पर ये काफी सारे फोटोज देख सकते हो, ठीक है। हम इन्हीं फोटोज को Google photos के अंदर सेव करेंगे लाइफ टाइम तक के लिए, ठीक है। सिंपली आपको Google photos app को ओपन करना है, ठीक है। आपको प्ले स्टोर से एक बार इस एप्लीकेशन को अपडेट भी कर लेना है, ठीक है। एप्लीकेशन को जब आप ओपन करोगे, जब आप एप्लीकेशन को ओपन करोगे, आपके गैलरी के सारे फोटोज आपको यहां पर शो हो जाएंगे, ठीक है। आप में से काफी सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हो, जब गैलरी के फोटोज यहां पर शो होते हैं, जब यहां पर दिखते हैं तो आपको लगता है कि हमारे फोटोज Google photos app के अंदर सेव हो गए हैं। दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। काफी सारे लोगों के साथ में यही कंफ्यूजन होता है।
वो लोग अपलोड नहीं करते, सेव नहीं करते। उनको लगता है कि हमारे फोटोज तो Google photos के अंदर लाइफ टाइम तक के लिए सेव हैं, और यहीं पर बड़ा मिस्टेक होता है। दोस्तों, अगर आप जब तक सेव नहीं करोगे ये फोटोज सेव नहीं होंगे, ठीक है। आपके गैलरी में जितने भी नए फोटोज आएंगे आपको यहां पर वो फोटोज दिखेंगे, रिफ्लेक्ट करेंगे, शो होंगे। अगर आप गैलरी से फोटो को डिलीट कर दोगे यहां से भी फोटो डिलीट हो जाएगा, ठीक है। अब बात आती है कि कैसे हम इन फोटोज को सेव करेंगे। सिंपली आपको प्रोफाइल पर टैप करना है, ठीक है। आपको यहां प्रोफाइल पर टैप करना है, अपने जीमेल अकाउंट को सेलेक्ट करना है। आप जिस जीमेल अकाउंट को यूज करते हो, जिसका पासवर्ड आपको पता है, आपको वो जीमेल अकाउंट यहां पर सेलेक्ट करना है, ठीक है। जीमेल अकाउंट को सेलेक्ट करने के बाद आपको फोटो पर टैप करना है। जब आप फोटो पर टैप करोगे आपको यहां पर एरो बना हुआ शो होगा, इस पर टैप करना है। जब आप इस पर टैप करोगे आपका फोटो अपलोड होने लगेगा, ठीक है। आप देख सकते हो ये वाला फोटो अपलोड हो चुका है। दोस्तों आप यहां पर देख सकते हो इस वाले फोटो पर ये आइकन बन चुका है, इसका मतलब यह है कि ये फोटो अपलोड हो चुका है। इस तरह आप एक एक करके अपने फोटोज को Google photos के अंदर अपलोड कर सकते हो, ठीक है। अगर आप एक साथ अपलोड करना चाहते हो तो सिंपली आपको अपने फोटोज को सेलेक्ट करना है, ठीक है। इस तरह आपको सेलेक्ट करना है। फोटो सेलेक्ट करने के बाद जब आप इस तरह फोटो सेलेक्ट कर लोगे आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा बैकअप का, आपको बैकअप पर टैप करना है, ओके। एक एक करके आपकी जो फोटोज हैं वो ऑटोमेटिक अपलोड होने लगेंगे, ठीक है। जो फोटो अपलोड होता जाएगा उस पर ये आइकन बनता जाएगा। दोस्तों आप एक जीमेल अकाउंट के अंदर 15 जीबी तक का फोटो वीडियो फ्री में अपलोड कर सकते हो, ठीक है। अगर आपका फोन खराब हो जाता है, चोरी हो जाता है, टूट जाता है या आपका फोन रीसेट हो जाता है, आपको नए फोन में अपने इसी जीमेल अकाउंट को लॉगिन करना है, Google photos को ओपन करना है, यहां पर जीमेल अकाउंट को सेलेक्ट करना है, आपके सारे फोटोज आपको मिल जाएंगे। फोन रीसेट हो जाता है, रीसेट करने के बाद आपको सेम इसी जीमेल अकाउंट को लॉगिन करना है, Google Photos ऐप को ओपन करना है, जीमेल अकाउंट को सेलेक्ट करना है, आपके सारे फोटोज आपको यहां पर मिल जाएंगे, ठीक है। आप देख सकते हो एक एक करके सभी फोटोज अपलोड हो चुके हैं, ठीक है। अब मान लो कि ये जो फोटोज हैं, ये जो हमारे इंपॉर्टेंट फोटोज हैं, ये गैलरी से डिलीट हो जाएं, गैलरी से डिलीट हो जाएं, ठीक है। हमने इन फोटोज को गैलरी से डिलीट कर दिया है, ठीक है। आप देख सकते हो हमने गैलरी से इन फोटोज को डिलीट कर दिया है। गैलरी से जब फोटो डिलीट होता है तो हमारे जो फोटोज हैं वो बिन के फोल्डर में जाते हैं, रिसेंटली डिलीटेड के फोल्डर में जाते हैं, ठीक है। आपको एल्बम पर टैप करना है, यहां पर फोटोज रहते हैं, ठीक है। हम यहां से भी इन फोटोज को परमानेंटली यानी हमेशा के लिए डिलीट कर देते हैं।
हमने यहां से भी इन फोटोज को हमेशा के लिए डिलीट कर दिया, यानी गैलरी से डिलीट किया, रिसेंटली डिलीटेड से भी डिलीट कर दिया। ओके, अब हम Photos app को ओपन करते हैं। दोस्तों आप यहां पर देख सकते हो हमने गैलरी से इन फोटोज को डिलीट कर दिया था, रिसेंटली डिलीटेड से भी परमानेंटली डिलीट कर दिया था। डिलीट करने के बाद भी हमारे जो फोटोज हैं वो Google photos के अंदर सेव हैं। ठीक है, आप यहां से अपने फोटोज को डाउनलोड कर सकते हो। अगर गलती से गैलरी से फोटो डिलीट हो जाता है तो सिंपली आपको Google photos को ओपन करना है, यहां से अपने फोटोज को डाउनलोड कर लेना है। जब फोटो डाउनलोड होगा गैलरी में जाकर शो हो जाएगा। ठीक है, हम गैलरी को ओपन करते हैं। आप यहां पर देख सकते हो हमने गैलरी को ओपन किया है, देखो रिस्टोर्ड के फोल्डर में आ चुका है। ओके, कैमरा थोड़ा ब्लर हो रहा है, आप लोग इस पर नोटिस मत करना। जो कंटेंट है काफी अच्छा है, जो चीज मैं आपको बता रहा हूं बिल्कुल जेन्युइन बता रहा हूं। ठीक है, Google photos इसी तरह काम करते हैं। आपको सिर्फ एक बार Google photos के अंदर अपने इंपॉर्टेंट फोटोज को अपलोड करना है। ठीक है, जब आप अपलोड कर दोगे गैलरी से फोटोज डिलीट हो जाते हैं, रिसेंटली डिलीटेड से डिलीट हो जाते हैं, परमानेंटली डिलीट हो जाते हैं। सिंपली आपको Google photos के अंदर जाना है। Google photos के अंदर जाने के बाद आप अपने फोटोज को डाउनलोड कर सकते हो। ओके, तो दोस्तों ये तरीका है फोटोज को जिंदगी भर के लिए सेव करने का, लाइफ टाइम तक के लिए सुरक्षित रखने का। सिर्फ आपके पास आपका जीमेल अकाउंट होना चाहिए, उसका पासवर्ड होना चाहिए। जिस भी फोन में आप लॉगिन करोगे ऑटोमेटिक आपके सारे फोटोज आपको दोबारा से वापस मिल जाएंगे। ठीक है दोस्तों, काफी सारे लोग ऑटोमेटिक अपलोड करना चाहते हैं, ऑटोमेटिक अपने फोटोज को अपलोड करना चाहते हैं। ठीक है, तो सिंपली आपको प्रोफाइल पर टैप करना है, फोटो सेटिंग को ओपन करना है। आपको यहां पर एक ऑप्शन मिलेगा बैकअप का। ठीक है, आपको एक ऑप्शन मिलेगा बैकअप का, आपको बैकअप पर टैप करना है। यहां से आपको बैकअप को ऑन कर देना है। ठीक है, आपको बैकअप को ऑन कर देना है। जब आप बैकअप को ऑन कर दोगे ऑटोमेटिक आपके सारे फोटोज Google photos के अंदर अपलोड हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, इससे फायदा भी है नुकसान भी है। जब आप इसको ऑन करोगे आपके सारे नए पुराने फोटोज तो अपलोड हो जाएंगे। अगर ज्यादा फोटो है तो स्पेस खत्म हो जाएगा जीमेल का, या आपका इंटरनेट डेटा खत्म हो जाएगा, मोबाइल की बैटरी ड्रेन हो जाएगी। तो आप कोशिश करना मैनुअल ही अपलोड करना का। ठीक है, आप मैनुअल अपलोड करोगे तो सिर्फ वही फोटोज अपलोड होंगे जो आप चाहोगे। ठीक है, तो दोस्तों इस तरह आप ऑटोमेटिक भी अपलोड कर सकते हो, मैनुअल भी अपलोड कर सकते हो। तो दोस्तों हमने इस सेटिंग को ऑन कर दिया। ठीक है, जब आप नीचे स्क्रॉल करोगे नीचे आपको बैकअप क्वालिटी का ऑप्शन मिलेगा। आप क्वालिटी वगैरह भी सेलेक्ट कर सकते हो कि किस क्वालिटी में आप फोटो को अपलोड करना चाहते हो। ठीक है, इसके बाद आपको यहां पर मोबाइल डेटा यूजेस का ऑप्शन मिलेगा। आपको यहां पर काफी सारे ऑप्शन मिलेंगे। आप ऑटोमेटिक कितने एमबी का फोटो वीडियो अपलोड करना चाहते हो। पाँच एम बी, दस एम बी, तीस एम बी, जो भी आप सेलेक्ट करोगे उतने एम बी का फोटो वीडियो ऑटोमेटिक एक दिन में अपलोड होगा। अगर आप अनलिमिटेड कर दोगे सारे के सारे फोटोज अपलोड हो जाएंगे, या तो फोटो सभी अपलोड हो जाएंगे, या आपका इंटरनेट डेटा खत्म हो जाएगा, या बैटरी खत्म हो जाएगी। ठीक है, तो इसको आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों आपको लास्ट में एक ऑप्शन मिलेगा बैकअप डिवाइस फोल्डर्स। आपको यहां पर आपके फाइल मैनेजर के सारे फोल्डर्स शो हो जाएंगे। जिस भी, अ, फोल्डर का फोटो आप ऑटोमेटिक अपलोड करना चाहते हो, आप ऑटोमेटिक अपलोड करना चाहते हो, आपको उस फोल्डर को इनेबल कर देने। दोस्तों उस फोल्डर का फोटो वीडियो ऑटोमेटिक अपलोड हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह आप अपलोड की सेटिंग कर सकते हो। दोस्तों एक चीज मैं आपको बता दूं कि काफी सारे लोग यहां पर कंफ्यूज होते हैं कि कौन सा फोटो अपलोड है, कौन सा फोटो अपलोड नहीं है। तो इसका भी एक तरीका है, इसका भी एक तरीका है। आप जीमेल में जाकर, आप जीमेल में जाकर देख सकते हो। सिंपली आपको जीमेल को ओपन करना है। जीमेल को ओपन करने के बाद आपको प्रोफाइल पर टैप करना है। प्रोफाइल पर टैप करने के बाद आपको यहां से उस जीमेल अकाउंट को सेलेक्ट करना है जिसके अंदर आपने फोटो को सेव किया है। ठीक है, आपको गूगल अकाउंट पर टैप करना है। जब आप गूगल अकाउंट पर टैप करोगे आपको यहां पर काफी सारे ऑप्शन मिलेंगे। आपको डेटा एंड प्राइवेसी पर टैप करना है, नीचे स्क्रॉल करना है, आपको सीधा नीचे जाना है। ठीक है, आपको नीचे चले जाना है। नीचे जाने के बाद आपको यहां पर एक ऑप्शन मिलेगा content saved from Google services, आपको इस पर टैप करना है। जब आप इस पर टैप करोगे आपको थोड़ा सा और वेट करना होगा, नीचे स्क्रॉल करना है, नीचे आपको फोटोज का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर टैप करना है। अब दोस्तों आपको यहां पर सिर्फ वही फोटोज, अ, शो होंगे, वही फोटोज दिखेंगे जो Google photos के अंदर एक्चुअल में सेव होंगे, अपलोड होंगे। ठीक है, यहां पर आपको सिर्फ अपलोडेड फोटोज शो होंगे। ठीक है, आप देख सकते हो 75 यानी 75 फोटोज Google photos के अंदर सेव हैं, जबकि हमारे फोन में तो काफी सारे फोटोज हैं लेकिन 75 फोटोज सेव हैं। ठीक है, तो इस तरह आप Google photos के अंदर अपने सेव्ड फोटोज को देख सकते हो। ठीक है, आपको कंफ्यूजन नहीं होगा कि कौन सा फोटो सेव है, कौन सा फोटो सेव नहीं है। ठीक है, अगर आप इनको डाउनलोड करना चाहते हो सिंपली आपको फोटो पर टैप करना है, थ्री डॉट पर टैप करना है, आपको मिलेगा डाउनलोड का ऑप्शन। आप इस तरह फोटो को डाउनलोड करके गैलरी में शो कर सकते हो। ठीक है, अगर आप एक साथ सेलेक्ट करके डाउनलोड करना चाहते हो तो दोस्तों आपको फिर से थ्री डॉट पर टैप करना है, सेलेक्ट फोटोज पर टैप करना है, अपने फोटोज को इस तरह सेलेक्ट कर लेना है। ठीक है, जितने भी फोटोज आप डाउनलोड करना चाहते हो आपको इस तरह सेलेक्ट करना है, फिर से थ्री डॉट पर टैप करना है, डाउनलोड पर टैप करना है, आपके सेलेक्टेड फोटोज डाउनलोड होकर गैलरी में सेव हो जाएंगे। ठीक है, तो दोस्तों इस तरह आप एक साथ सेलेक्ट करके भी अपने फोटोज को डाउनलोड कर सकते हो, सेव कर सकते हो गैलरी में। ठीक है, तो दोस्तों ये तरीका है देखने का कि कौन सा फोटो सेव है, कौन सा फोटो सेव नहीं है। ओके, तो उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियोस बनाता रहता हूं। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।